डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है unit और इसके Characteristics. तो unit को हम कैसे डिफाइन करते हैं, नाउ सी, किसी भी फिजिकल quantity को, जब भी हमारे पास कोई physical quantity है, उस physical quantity को मेजर करने के लिए हम एक स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस सिलेक्ट करते हैं। जो भी हम स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस सिलेक्ट करते हैं किसी भी physical quantity को मेजर करने के लिए, उसी स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस को हम unit का नाम देते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल, अगर मैं यहाँ पे <clears throat> एक एग्जांपल दे दूँ, अगर मैं यहाँ पे एक लाइन खींचूं और मैं इस लाइन की लेंथ मेजर करना चाहता हूँ, इस लाइन की लेंथ में डिफरेंट तरीकों से मेजर कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल, मैं इस लाइन की लेंथ मेजर कर सकता हूँ by taking the length of this pen as a standard of reference. मतलब फॉर एग्जांपल मैं इस तरह से कह सकता हूँ, अगर मैं पेन को इस्तेमाल करूँ तो मैं कह सकता हूँ कि ये जो लेंथ ऑफ दिस लाइन है, है वो है वन टू थ्री एंड फोर। तो मैं कह सकता हूँ ये जो इस ए बी लाइन जो है इसकी लेंथ क्या है, length of A B line, that is जो मैंने ए बी लाइन यहाँ पे डाली है इसकी लेंथ क्या है, four into length of pen. मतलब मैंने इस लाइन की लेंथ को मेजर किया है by using length of this pen. तो इस लेंथ ऑफ दिस पेन जो है मैंने इसको स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस मान लिया है। तो जो भी मैं स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस मान लूँ किसी भी physical quantity को मेजर करने के लिए, उसी स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस को हम unit कहते हैं। तो यहाँ पे जो लेंथ ऑफ दिस पेन है वही यहाँ पे unit एक्ट करेगा। इसी तरह से कभी कभी हम हाथों का भी इस्तेमाल करते हैं किसी भी चीज़ को मेजर करने के लिए। फॉर एग्जांपल, अगर मैं इसी आ, आ, लाइन को ले लूँ तो मैं इस तरह से भी इसको मेजर कर सकता हूँ, one two three, let it is, यहाँ तक मैं रखूँगा इसको ताकि हमें समझने में आसानी हो। तो वन टू एंड थ्री, तो जो यहाँ से यहाँ तक जो लेंथ है जब स्ट्रेचड हैंड होगा तो जो लिटिल फिंगर के टिप से जो थंब के टिप तक जो लेंथ होती है, it is called hand span, it is called hand span. तो अगर मैं इसकी लेंथ फिर मेजर करूं वन टू थ्री, तो मैं कह सकता हूं ये जो लेंथ ऑफ दिस लाइन है it is three hand span, three hand span. तो इसका मतलब मैंने इस लाइन की लेंथ को मेजर करने के लिए अपना जो हैंड है इस हैंड स्पैन को मैंने रेफरेंस मान लिया है। तो जो मैंने स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस सिलेक्ट किया है किसी दूसरी चीज़ को मेजर करने के लिए, वो उस वक्त unit बन जाता है। तो मेरा जो हैंड स्पैन है वो भी unit के तौर पर इस्तेमाल हो सकता है, या जो लेंथ ऑफ दिस पेन है इसको भी मैं unit मानकर चल, यहाँ पे unit मानकर इसकी लेंथ मेजर कर सकता हूँ। तो सिंपली हम unit किसे बोलेंगे, जो भी कोई स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस, जो भी कोई स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस हम सिलेक्ट करेंगे किसी भी physical quantity को मेजर करने के लिए, उस स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस को हम unit का नाम देते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि हम लेंथ ऑफ पेन ही यूज़ करें या हैंड स्पैन ही यूज़ करें। अगर हम माचिस की तीली को हम ले लेंगे, जैसे कि यहाँ पे है जो माचिस की तीली होती है इतनी बड़ी होती है, तो मैं इस लाइन को उससे भी मेजर कर सकता हूँ। तो इसका मतलब मैंने जो लेंथ ऑफ जो माचिस की तीली की जो लेंथ होती है उसी को स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस माना है। तो इसका मतलब वहाँ पे वही एक्ट करेगा एज unit. तो सिंपली अब हम unit को कैसे डिफाइन करेंगे, unit is a standard of reference which we select to measure any physical quantity. So let us write down the definition. <clears throat> Unit is a standard of reference selected to measure any physical quantity. किसी भी physical quantity को मेजर करने के लिए जो हम स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस सिलेक्ट करेंगे उसी स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस को हम unit का नाम देते हैं। जैसे कि एक और एग्जांपल मैं देना चाहूँगा, अगर मेरे पास एक बॉक्स है और मैं इस बॉक्स का मास मेजर करना चाहता हूँ, तो सिंपली हम क्या करेंगे, अगर हम एक बैलेंस ले लेंगे यहाँ पे और इस बैलेंस में हम इस बॉक्स को ले लेंगे और इस बॉक्स का मास जो है हम मेजर करेंगे with respect to mass of brick. अगर हम जो मास ऑफ ब्रिक है उसके मुकाबले में हम इस बॉक्स का मास मेजर करना चाहेंगे तो इसका मतलब हम इस बॉक्स का मास मेजर करते हैं with reference to with respect to mass of the brick. तो जो ये मास ऑफ ब्रिक है वो एक्ट करेगा यहाँ पे एज ए unit. तो सिंपली unit क्या है? Unit is a standard of reference. जो भी हम स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस सिलेक्ट करते हैं to measure any physical quantity, चाहे वो लेंथ physical quantity हो मेजर करने के लिए, चाहे हम मास मेजर कर रहे हैं वहाँ पे, चाहे हम टाइम मेजर कर रहे हैं, तो सिंपली किसी भी physical quantity को मेजर करने के लिए जो हम स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस इस्तेमाल करते हैं, that standard of reference is called unit. Now अब जो ये unit है, जो ये unit है, ये कैसा होना चाहिए, इसकी कुछ खसूसियत होनी चाहिए। Now see, तो यहाँ पे हम यहाँ पे लिखना चाहेंगे it is now the next part of this, that is characteristics of unit. Characteristics of unit. तो मैंने अभी कहा कि जैसे कि मैंने यहाँ पे एक लाइन डाली थी, हम उसको हैंड हैंड स्पैन से भी मेजर कर सकते हैं, पेन को भी हम, पेन की लेंथ को भी हम रेफरेंस मानकर उसकी लेंथ मेजर कर सकते हैं। लाइन ही नहीं बल्कि अगर मैं इस बोर्ड की लेंथ मेजर करूं तो मैं इस बोर्ड की लेंथ मेजर कर सकता हूं by using the length of this pen as a standard of reference. मैं अपना जो हैंड स्पैन है इसको स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस मानकर इसकी लेंथ मेजर कर सकता हूं। तो जो भी हम किसी भी चीज़ को अगर हम यहाँ पे बोर्ड की लेंथ मेजर करते हैं by using the length of this pen as a standard of reference, तो जो इस पेन की जो लेंथ है it will act as a unit. अगर मैं अपना हाथ जो मेरा हैंड स्पैन है इसको इस्तेमाल करूं इसकी लेंथ मेजर करने के लिए, तो मेरा जो ये हैंड स्पैन है it will act as a unit. Now अब unit तो हम इस्तेमाल कर सकते हैं, अब आ, जो हमारा unit होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए? क्या हकीकत में क्या हमें हैंड स्पैन unit इस्तेमाल करना चाहिए? अगर हम हाथ से इस तरह से, जिस तरह से मैंने कहा कि किसी की लंबाई मेजर करना चाहेंगे, क्या हमें इसको unit मानकर चलना चाहिए? हमें आ, आ, इसमें कोई प्रॉब्लम मत होगी डेफिनेटली। Now see, अगर मैं फॉर एग्जांपल इसी बोर्ड की लेंथ मेजर करूं, फॉर एग्जांपल मैं इस बोर्ड की लेंथ अगर मैं मेजर कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि ये जो लेंथ ऑफ this board है वो है टेन हैंड स्पैन।
तो ये मैं कह रहा हूँ क्योंकि मेरे हाथ से ये टेन हैंड स्पैन आ रहा है। नाउ अगर जो आ, कोई और आ, आदमी होगा जिसके हैंड जो होंगे वो मेरे से छोटे होंगे, तो पॉसिबिलिटी है कि अगर मुझे इसकी लेंथ टेन हैंड स्पैन आ रहा है तो उसके हिसाब से इसकी जो लेंथ आएगी वो आएगी एट हैंड स्पैन। अब हम दो में से कौन ठीक है, कौन करेक्ट है? इनफैक्ट हम दोनों करेक्ट हैं, मगर अपनी अपनी जगह। मेरे हिसाब से ये टेन हैंड स्पैन है और उसके हिसाब से एट हैंड स्पैन है, और जो ये इंफॉर्मेशन हम किसी को दे रहे हैं तो वो तो कंफ्यूज होगा। अब वो इसका मानेगा या इसका, ये भी पॉसिबिलिटी है अगर वो खुद इसको मेजर करना चाहेगा, अगर उसके जो हैंड्स होंगे अगर वो हम दोनों से डिफरेंट होंगे, पॉसिबिलिटी है उसको यही जो लेंथ ऑफ दिस बोर्ड होगी वो फॉर एग्जांपल वो ट्वेल्व हैंड स्पेन आएगा। तो इसका मतलब जो मैंने मेजर किया था वो भी सही था, जो दूसरे बंदे ने मेजर किया था वो भी सही था, और जिसको हम कह रहे थे वो भी सही है, मगर हमारा जो मेजरमेंट है ये एक जैसा नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब है कि अगर हम इसकी लेंथ ऑफ हैंड स्पेन से ही आ, करेंगे तो मैं एक वैल्यू दूंगा, दूसरा दूसरा वैल्यू देगा, पॉसिबिलिटी है जो तीसरा होगा वो तीसरा वैल्यू देगा। तो ऑटोमेटिकली अगर हम ये इंफॉर्मेशन किसी को देना चाहेंगे वो कंफ्यूज होगा। तो इस वजह से हमारा जो unit है, unit हमारा ऐसा होना चाहिए जो पर्सन टू पर्सन ये वेरी नहीं होना चाहिए। तो हम हमारा जो unit होगा वो ऐसा होना चाहिए that should not vary from person to person, otherwise वहाँ पे एक कंफ्यूजन पैदा होगा, कयास पैदा होगा। तो सबसे पहले जो कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी एक unit की होनी चाहिए, that is the unit should not <coughs> vary from person to person. तो यहाँ पे मैं एक चीज़ यहाँ पे कहना चाहूँगा कि हम हैंड स्पैन को unit इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे हम एक कंफ्यूजन इससे क्रिएट होगा। जो, मैंने सिंपली कहा जो भी हम स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस सेलेक्ट करते हैं किसी भी चीज़ को मेजर करने के लिए, हम उस वक्त उसे unit मान लेते हैं, उसको हम unit तस्लीम कर, कर लेते हैं। मगर क्या हमें हैंड स्पैन unit तस्लीम कर लेना चाहिए? नहीं, क्योंकि ये पर्सन टू पर्सन वेरी होना चाहिए। तो हमारा unit ऐसा होना चाहिए जो मेरे लिए भी जितना जितना आ, मेरे लिए उसका वैल्यू होगा उतना ही दूसरे के लिए हो, होना चाहिए, या इन डिफरेंट कंट्रीज उसका वैल्यू हर जगह एक जैसा होना चाहिए। तो पहली कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी unit ही होनी चाहिए, the unit should not vary from person to person. Second point, सेकंड पॉइंट, अब नाउ अब हमने ऐसा एक unit बनाया है जो पर्सन टू पर्सन वेरी नहीं हो रहा है। फॉर एग्जांपल लेट हम ये कंसिडर करेंगे कि हमने एक ऐसा unit बनाया है कि जो पर्सन टू पर्सन वेरी नहीं हो रहा है। फॉर एग्जांपल लेट हमने just wait just wait for example हमने लेट लेंथ का unit ये मान लिया है, लेट इट इज़ वन मीटर। चलो हमने ये मान लिया है इट इज़ वन मीटर ना, यहाँ यहाँ पे मैं बनाना चाहूँगा ये, मैं चाहूँगा यहाँ पे ये बनाऊँ। चलो हमने इसको unit मान लिया है, लेट इट इज़ वन मीटर, और ये हर किसी पर्सन के लिए इतना ही है और पर्सन टू पर्सन वेरी भी नहीं हो रहा है, कंट्री टू कंट्री वेरी भी नहीं हो रहा है। मगर अगर ये unit जो है, जो हमने unit मान लिया है, अगर ये हाईली एक्सपेंसिव है तो हाईली एक्सपेंसिव की वजह से सभी जो भी लोग जिनको ये unit की ज़रूरत होगी वो पॉसिबिलिटी है कि वो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। तो ऑटोमेटिकली unit ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि लोग उसे अफोर्ड नहीं कर पाए, बल्कि unit ऐसा होना चाहिए which is not highly expensive. For example अगर मैं इस तरह से इसकी एग्जांपल देना चाहूँगा, अगर कोई आदमी फ्रूट्स बेच रहा है और उन फ्रूट्स को बेचने के लिए उसको एक unit चाहिए, लेट केजी एक unit चाहिए, तो ये वहाँ पे जो unit होगा अगर वो unit हाईली एक्सपेंसिव होगा तो ऑटोमेटिकली पॉसिबिलिटी है कि अगर फॉर एग्जांपल वो unit जो वन के जी है, अगर इसका कॉस्ट है वन लाख, अगर इसका कॉस्ट है वन लाख तो ऑटोमेटिकली वो आदमी ईजिली इसको अफोर्ड नहीं कर पाएगा। तो unit ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि विच इज़ हाईली एक्सपेंसिव. तो एक प्रॉपर्टी होनी चाहिए unit की कि वो पर्सन टू पर्सन वेरी ना हो। दूसरी प्रॉपर्टी ये होनी चाहिए it should not be highly expensive. तो दूसरी प्रॉपर्टी हम लिखेंगे unit की, it should not be not be highly expensive. तीसरी जो प्रॉपर्टी unit की होनी चाहिए, नाउ ये जो unit है it should be universally accepted. मतलब फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ पे लेट अगर हम एक मीटर को, इस लेंथ को हम एक मीटर मानते हैं, तो जो भी वर्ल्ड में जो भी कंट्रीज़ हैं वो इतनी ही लेंथ को एक मीटर मानने चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर एक कंट्री लेट इंडिया, इंडिया में हम यहाँ पे एक मीटर को एक मीटर इतनी लेंथ लेते हैं। अगर दूसरी कंट्री लेट यूएसए, वो एक मीटर इसको मानता है, यूएसए में एक मीटर इस लेंथ को माना जाता है। तो इससे क्या होगा, अगर हमें कोई वहाँ से कोई चीज़ लानी होगी एक मीटर, तो हम इस हिसाब से कहेंगे कि हमें वो चीज़ इतनी लंबी मिल जाएगी। तो ऑटोमेटिकली अगर वहाँ पे एक मीटर इस लेंथ का है तो जो हम वहाँ उनसे मांग रहे हैं तो ऑटोमेटिकली वो वो नहीं दे पाएँगे, क्योंकि वहाँ पे जो unit है वन मीटर वो इससे डिफरेंट होगा। तो अब ये जो एक और प्रॉपर्टी unit की होनी चाहिए, it should not vary from country to country, मतलब it should be universally accepted. सभी कंट्रीज़ जो है वो unit को, जो भी चाहे लेंथ का unit है, मास का unit है, टाइम का unit है, वो एक्सेप्ट करने चाहिए। जो भी unit वो यूनिवर्सली एक्सेप्ट करेंगे, uh, आपस में बैठकर जो भी वो एक्सेप्ट करेंगे, सभी कंट्रीज़ उस unit को एक्सेप्ट करना करनी चाहिए, ताकि जो भी रिजल्ट्स होंगे फिर भी हम उनको कंपेयर कर सकते हैं। तो देखिए एक और प्रॉपर्टी फिर इस unit की, the unit should be the unit should be universally accepted so that so that results can be compared. मतलब फिर जो हम यहाँ पे मांगेंगे ऑटोमेटिकली डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज, जिस कंट्री से हम वो चीज़ मांगेंगे हमें उतना ही मिल जाएगा वो। अदरवाइज़ अगर हमारा unit और दूसरी कंट्री का unit डिफरेंट होगा तो ऑटोमेटिकली अगर हम ट्रेड करेंगे किसी चीज़ की, चाहे वो आ, आ, हम मास में आ, भेज रहे हैं या लेंथ में वहाँ पे हमें इस्तेमाल होता है लेंथ का unit, तो ऑटोमेटिकली जो हम मांग रहे हैं वो हमें नहीं दिया जाएगा, ये या अगर वो मांग रहे हैं तो हम उनको वो नहीं दे पाएँगे, क्योंकि अगर हमारे ये तभी पॉसिबल होगा अगर हमारे यूनिट्स डिफरेंट होंगे। तो इस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए, ये कयास दूर करने के लिए एक और चीज़ ज़रूरी है एक unit के लिए, that unit should be universally accepted. जो हम यहाँ पे unit एक्सेप्ट करेंगे, फॉर एग्जाम्पल जितना वन मीटर हम यहाँ पे मानेंगे उतना ही वन मीटर दूसरी कंट्री में भी होना चाहिए, ताकि जो भी रिजल्ट्स हैं वो हम उनको हम इजीली कंपेयर कर सकेंगे। तो आप इसको प्लीज़ नोट कीजिए।
एक और कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी जो इस unit की होनी चाहिए, दैट इज फोर्थ वन है। अगर अब unit हमने सिलेक्ट किया है कि जो एक्सपेंसिव भी नहीं है, आप समझो हमने unit सिलेक्ट किया है अब जो एक्सपेंसिव भी नहीं है, अब एक और पर्सन टू पर्सन वेरी भी नहीं हो रहा है, कंट्री टू कंट्री वेरी भी नहीं हो रहा है, आ, हर किसी कंट्री ने इसको एक्सेप्ट किया है। मगर अब एक और चीज़ है, मगर इस unit में ये प्रॉब्लम है, it is not easily available, it is not easily available. मतलब अगर फॉर एग्जांपल ऐसे unit जिनमें ये जो Characteristics जो हमने बताए हैं वो हैं, वो सिर्फ एक ही लेबॉर्ट्री में बनाए जाते हैं, लेबॉर्ट्री में बनाए जाते हैं, तो ऑटोमेटिकली चूंकि यूनिट्स की डिमांड ज़्यादा है, अगर एक ही लेबॉर्ट्री में ये बनाए जाते हैं तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, हर किसी को ये unit की ज़रूरत है। तो इस unit को ढूंढने के लिए अगर ये किसी एक ही जगह पर बनते हैं तो ऑटोमेटिकली इससे क्या होगा, वहाँ पे आ, इसको ऑब्टेन करने में प्रॉब्लम्स होगी। या हम ये कहेंगे कि जब भी कोई चीज़ रियर होती है तो उसको ऑब्टेन करने के लिए ये भी होता है कि वहाँ पे दंगे हो, होते हैं, लड़ाइयाँ झगड़े झगड़े होते हैं वहाँ पे। तो इसका मतलब है कि unit ऐसा भी हो, नहीं होना चाहिए कि जो सिर्फ किसी खास लेबॉर्ट्री में ही बनाए जाते हैं, बल्कि unit should be easily available. I mean that unit should be reproducible, reproducible easily in different laboratories. तो एक और प्रॉपर्टी जो unit की होनी चाहिए, unit should be unit should be easily available, that is that is the unit should be should be reproducible in different <coughs> laboratories, in different laboratories.
डिफरेंट लेबोरेटरीज में इसको रिप्रोड्यूस किया जाना चाहिए ताकि, और इसको रिप्रोड्यूस करना भी आसान होना चाहिए, तो जिससे जो unit है ये इजीली अवेलेबल होगा। तो एक और चीज़, फिफ्थ जो प्रॉपर्टी है, अब समझो ये चारों प्रॉपर्टीज़ एक unit में है, मगर इस unit में एक और खामी है कि इट, आ, ये जो unit है it changes with physical conditions like temperature, pressure के आ, पर ये डिपेंड है। तो एक और चीज़, द unit या it should not, it should not change with physical conditions, conditions like temperature, pressure, etcetera. मतलब अगर हमारे पास अब unit है जिसकी ये सभी प्रॉपर्टीज़ हैं, इजीली अवेलेबल है, <clears throat> एक्सपेंसिव भी नहीं है, मगर इसमें एक खामी है कि ये फिजिकल कंडीशंस के साथ चेंज होता है। फॉर एग्जांपल, एक मैं एग्जांपल देना चाहूँगा कि जो मेटल्स हैं, जनरली अगर हम मेटल्स की बात करेंगे, जो मेटल्स हैं ये एक्सपेंड होते हैं विथ इंक्रीज इन टेम्परेचर। तो इसका मतलब है कि अब फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास unit है ये, लेट इट इज़ वन मीटर, चलो हम इसको वन मीटर मानेंगे यहाँ पे, लेट इट इज़ वन मीटर, और हमने इसको unit माना है, और ये जो unit है ये उस मटेरियल का बना है जो टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं आ, टेलर के पास जा रहा हूँ तो मैं उससे कह रहा हूँ कि मुझे एक शर्ट बनानी है और मुझे आ, कितना कपड़ा चाहिए, तो वो मुझे कह रहा है कि आप तीन मीटर कपड़ा ले आओ तो इस आ, मैं आपकी शर्ट बना सकता हूँ, ठीक है। तो जो वो मेरी आ, मेरी शर्ट के लिए जो वो कपड़ा कह रहा है वो इस unit के हिसाब से कह रहा है। तो मुझे अब पता है कि आ, मुझे तीन मीटर कपड़ा कपड़ा चाहिए शर्ट बनाने के लिए। नाउ अब चूँकि आज समर है तो समर में टेम्परेचर ज़्यादा ही होता है, तो अगर मैं विंटर की बात करूं, चूँकि मैंने अभी कहा कि अगर ये मटेरियल इस तरह का है जिससे हमने ये unit बनाया है कि ज़्यादा टेम्परेचर होने की वजह से ये एक्सपेंड हो रहा है और टेम्परेचर डिक्रीज़ होने की वजह से ये कंट्रैक्ट हो रहा है, तो इसका मतलब यही मीटर जो विंटर में हो, होगा तो इसकी लेंथ जो होगी वो थोड़ा कम होगी। तो अगर वन मीटर इतना है तो टेम्परेचर कम होने की वजह से विंटर में तो इसी की लेंथ इस वन मीटर ये अब इतना होगा।
तो अब यही चीज़ मुझे अब पता है कि समर में मैं, मुझे पता है कि मुझे तीन मीटर कपड़ा चाहिए शर्ट बनाने के लिए। अब मैं विंटर में जा रहा हूँ शर्ट बनाने के लिए और मुझे पता है कि मुझे कितना कपड़ा चाहिए, थ्री मीटर। तो जब मैं दुकानदार के पास जाऊँ वो मुझे थ्री मीटर कपड़ा इस मीटर के हिसाब से देगा। तो ऑटोमेटिकली चूँकि विंटर में ये मीटर की लेंथ जो है वो कम हुई है, तो ऑटोमेटिकली जो वहाँ पे मैं कपड़ा ले आऊँगा मुझे उससे शर्ट नहीं बनेगी, क्योंकि ये जो unit है ये वेरी हुआ है विथ टेम्परेचर। समर में इसकी लेंथ एक थी, विंटर में इसकी लेंथ दूसरी थी, तो ऑटोमेटिकली मेरा पैसा भी ज़ाया होगा और जो मैंने उसको कहा था कि मुझे कितना इनफैक्ट कपड़ा चाहिए मेरे हिसाब से, उसने जो मुझे कपड़ा दिया है वो उस अंदाज से नहीं होगा, क्योंकि जितना मैं चाहता था कि मुझे कपड़ा मिलना चाहिए वो मुझे नहीं मिला। वो क्यों नहीं मिला? क्योंकि ये unit विथ फिजिकल कंडीशन मतलब टेम्परेचर के साथ वेरी हुआ है। तो ये एक और चीज़ है जो एक unit में होना चाहिए, that it should not change with physical conditions like temperature, pressure etcetera. Now एक और प्रॉपर्टी एक unit की जो होनी चाहिए तो वो है it should be of convenient size. Sixth one, it should be of convenient size. <clears throat> मतलब जब भी आप unit को सिलेक्ट करोगे तो उसका साइज जो होना चाहिए वो कन्वीनियंट होना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर मैं इसी बोर्ड की बात करूं तो अगर मैं इस बोर्ड के लिए unit standard of refrence किसी को सिलेक्ट करूं तो मुझे इस तरह का unit यहाँ पे लेना चाहिए जो कन्वीनियंट हो। फॉर एग्जांपल मैं इसको मेजर कर सकता हूँ by taking the length of this pen as a standard of reference, तो इसको भी मैं unit के तौर पर इस्तेमाल कर सकता हूँ। मगर मैं माचिस की तीली जो है उसको भी unit के तौर पर इस्तेमाल कर सकता हूँ, वो भी मैं unit के तौर पर यहाँ पे इस्तेमाल कर सकता हूँ। मगर चूँकि जो माचिस की तीली जो होती है उसकी लेंथ बहुत ही छोटी होती है, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे कन्वीनियंट होगा कि मुझे उतना छोटा भी unit सिलेक्ट नहीं करना चाहिए ताकि मुझे मुश्किल पैदा हो, उसमें मुश्किल पैदा हो उस चीज़ को मेजर करने में। तो एक और चीज़ है, जब भी हम unit सिलेक्ट करेंगे that should be of convenient size, वो वो न ज़्यादा छोटा होना चाहिए और वो न ज़्यादा बड़ा होना चाहिए। तो ये था रिगार्डिंग unit हम किसे कहते हैं और unit की खुसूसियात क्या होती हैं। तो लास्ट पे मैं कहना चाहूँगा एक्चुअली unit क्या होता है, it is a standard of reference, it is standard of reference which is used to measure any physical quantity.
किसी भी physical quantity को मेजर करने के लिए जो हम स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस लेते हैं उसी स्टैंडर्ड ऑफ रेफरेंस को हम unit का नाम देते हैं। अब ये जो unit है इसकी कुछ Characteristics होनी चाहिए। Number one, it should be easily available, ये इजीली अवेलेबल होना चाहिए। It should not vary from person to person, it should not change from country to country, that means it should be universally accepted, it should not change with physical conditions, it should have convenient size, मतलब नहीं ये unit ज़्यादा छोटा होना चाहिए और नहीं ये ज़्यादा बड़ा होना चाहिए। So these were some of the important characteristics of units. Now ये जो Characteristics हैं ये Characteristics मैक्सिमम पाए जाते हैं एसआई यूनिट्स में। तो जनरली हम एसआई यूनिट्स को ही जनरली हम यूज़ करते हैं while measuring the different physical quantities, जो हम आगे देखेंगे। So this was all about this units and the characteristics, characteristics of unit. So thank you dear students.